नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके मैं आपके सामने आया हूं, शैक्षिक नवाचार। शिक्षण के क्षेत्र में रोज नए-नए नवाचार किए जा रहे हैं, तो ऐसा ही एक नवाचार है कांसेप्ट मैपिंग, यानी कि अवधारणा मानचित्रण। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर कांसेप्ट मैपिंग क्या होता है और कांसेप्ट मैपिंग का सफलतापूर्वक प्रयोग किस विद्यालय में किया गया, ये भी हम जानेंगे। और इसके साथ-साथ हम ये भी जानेंगे कि कांसेप्ट मैपिंग के क्या लाभ होते हैं। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative वीडियो व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आखिर कांसेप्ट मैपिंग होता क्या है। कांसेप्ट मैपिंग, जिसको हिंदी में कहते हैं अवधारणा मानचित्र, यानी कि किसी टॉपिक की जो अवधारणा है उनको हम एक मानचित्र के रूप में दर्शाएं तो उसको कहेंगे अवधारणा मानचित्रण। यानी जितने भी कंसेप्ट हैं वे क्लियर हो जाते हैं। कांसेप्ट मैपिंग एक शक्तिशाली मूल्यांकन साधन है जिससे कोई भी शिक्षक अपने बच्चों की विषय वस्तु में समझ को उजागर कर सकते हैं। यानी कांसेप्ट मैपिंग से बच्चों की जो समझ है उनको टॉपिक कितना समझ में आया ये पता चल जाता है। वह वह जा, वह यह जान सकते हैं कि विद्यार्थी इन अवधारणाओं कंसेप्ट से किस सीमा तक जुड़ा हुआ है। यानी जो कंसेप्ट हमने बच्चे को समझाए उनसे वो बच्चे का जुड़ाव कितना हुआ, उसके कितनी वो समझ में आया। इसमें किसी भी विषय के पाठ्यक्रम बिंदु, मान लीजिए हमने कोई भी विषय ले लिया, उसके पाठ्यक्रम बिंदु या ये कह सकते हैं लर्निंग आउटकम को शिक्षक द्वारा बच्चों के समक्ष ग्राफीय निरूपण के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है। यानी एक ग्राफ बना दिया जाता है कि सभी जो लर्निंग आउटकम उसमें आ जाते हैं और उस ग्राफ के माध्यम से हम बच्चों को समझाते हैं। विषयों के अधिगम संबंधी परिणामों की संप्राप्ति हेतु कांसेप्ट मैपिंग को शिक्षण अधिगम की कार्यनीति के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। छोटी कक्षाओं हेतु सरल अवधारणा मानचित्र बनाएंगे हम, जो छोटी कक्षाएं होंगी, तथा बड़ी कक्षाओं हेतु जटिल अवधारणा मानचित्रण का प्रयोग किया जाता है। इसमें क्या करते हैं, इस नवाचार को ए फोर साइज के पेपर, हमने ए फोर साइज का हमने एक ड्राइंग शीट ले ली, श्यामपट्ट या हरी पट्टी, कक्षा के फर्श, बच्चों की कॉपी पर स्केच पेन, पेंसिल, चाक से बनाया जा सकता है।
शिक्षक अपने विषय में इस नवाचार को अपनाकर कई और तरीकों से भी उपयोग कर सकते हैं, यानी जो भी आपका विषय है उसमें ही इसको यूज किया जा सकता है। शिक्षण प्रक्रिया को छोटे समूह में कार्य और चर्चा के जरिए सीखने सिखाने के दौरान लर्निंग आउटकम की समझ का विकास और उसके आकलन हेतु भी कर सकते हैं। बहुत ही शानदार कंसेप्ट है कांसेप्ट मैपिंग का। कांसेप्ट मैपिंग का उपयोग करने से पहले स्वयं बनाएँ और फिर अपने बच्चों को सिखाएँ। पहले तो आप मानचित्रण जो है बच्चों खुद बना के दिखाएँ बच्चों को, और उसके बाद बच्चों को सिखाएँ कि आपको बनाना है। तो जैसे जैसे बच्चे उनको अवधारणा मानचित्रण को बनाएँगे तो उनकी समझ में आता चला जाएगा। यदि बच्चे इस कंसेप्ट को समझकर स्वयं बनाना शुरू कर देते हैं तो लर्निंग आउटकम की समझ का विकास आसानी से हो जाता है। यानी जिस लर्निंग आउटकम को आप लेके चले, उदाहरण स्वरूप एक उदाहरण लेके मैं आपको बताता हूं। विज्ञान के पदार्थ संबंधी अध्याय को निम्नलिखित प्रकार से समझाया जा सकता है। मान लीजिए हमें बच्चों को विज्ञान में पदार्थ के बारे में बताना है कि पदार्थ आखिर होता क्या है, कितने प्रकार के होते हैं। कई सारे लर्निंग आउटकम को हम एक ही मानचित्रण से बच्चे को समझा देंगे। देखिए किस तरह से समझाएँगे हम बच्चे को। सबसे पहले हम पदार्थ, जिस तरह से एक वो बनाते हैं फ्लो चार्ट, आपने कंप्यूटर में देखा होगा फ्लो चार्ट बनाते हैं, तो सबसे पहले आप मानचित्र में सबसे पहले आप बना देंगे पदार्थ। उसके बाद पदार्थ बनाने के बाद एक तरफ तो लिखेंगे अर्थ, क्या अर्थ होता है, दूसरी तरफ लिखेंगे प्रकार। और जैसे जैसे आप बच्चों को समझाते चल जाएँगे तो वे भी समझते चल जाएँगे। अर्थ, अर्थ तीन तरह से इसका अर्थ है, स्थान के आधार पर, भार के आधार पर, आकार के आधार पर। तो जब आप इस तरह का मानचित्रण बना देंगे, स्थान के आधार पर आप बच्चों को बता देंगे कि वो, वो वस्तु जो स्थान घेरती है वो पदार्थ है, वो वस्तु जिसमें भार होता है वो पदार्थ है, वो वस्तु जिसका कुछ आकार होता है वो पदार्थ है। तो बच्चे समझ जाएँगे। आपको सिर्फ एक फ्लो चार्ट टाइप बनाना है। उसके बाद आते हैं प्रकार, कितने प्रकार के होते हैं, तो इसमें भी आप तीन बता देंगे, ठोस, द्रव, गैस, इन्हें बना लेंगे। अच्छा, ठोस क्या होता है, जैसे ईंट, किताब। द्रव क्या होता है, जल, तेल। और गैस क्या होती है, हवा, ऑक्सीजन, वाष्प। तो इस तरह से इसमें आपके कई लर्निंग आउटकम आ गए पदार्थ के, यानी बच्चे पदार्थ का मतलब समझते हैं, एक लर्निंग आउटकम अपना ये आ गया। बच्चे पदार्थ के प्रकारों के बारे में जानते हैं, बच्चे पदार्थ के उदाहरण दे सकते हैं, यानी कई लर्निंग आउटकम को आपने एक फ्लो चार्ट के आधार पर समझा दिया। तो ये आपका होता है कांसेप्ट मैपिंग। अब हम बात करते हैं कांसेप्ट मैपिंग का प्रयोग कहाँ किया गया। एक बहुत ही शानदार प्रयोग किया गया एक विद्यालय में कांसेप्ट मैपिंग का कक्षा शिक्षण में किया गया सफल प्रयास।
एक विद्यालय है उच्च प्राथमिक विद्यालय दिल्ली विनायक, विधानसभा क्षेत्र सेवापुरी, जनपद वाराणसी में, यानी जनपद वाराणसी में हमारे उत्तर प्रदेश में ही और विधानसभा क्षेत्र सेवापुरी है, वहाँ पर कार्यरत विज्ञान शिक्षक कंसेप्ट मैपिंग द्वारा शिक्षण कार्य करते हैं। वे लोग कंसेप्ट मैपिंग का ही प्रयोग करते हैं, विज्ञान के जितने भी शिक्षक हैं तो वे कंसेप्ट मैपिंग के प्रयोग से बच्चों को समझाते हैं। कंसेप्ट मैपिंग की प्रेरणा इन्हें तब मिली जब ये बच्चों को विज्ञान संबंधी अवधारणाओं को समझाते थे। भाई विज्ञान की जितनी भी अवधारणा है उनको बच्चों को समझाने का प्रयास करते थे, लेकिन बच्चे उन्हें समझ नहीं पाते थे। तो उन्होंने सोचा बच्चों को अवधारणा मानचित्रण के द्वारा, कंसेप्ट मैपिंग के द्वारा, चित्रों के माध्यम से बच्चों को समझाया जाए। विद्यालय में विज्ञान प्रयोगशाला का अभाव था, ना ही विज्ञान की प्रयोगशाला थी और विज्ञान संबंधी उपकरणों का रखरखाव भी नहीं था। तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, शिक्षक ने कक्षा शिक्षण के दौरान विज्ञान विषय के सभी पाठों को कंसेप्ट मैपिंग की सहायता से पढ़ाने की शुरुआत की। जितने भी पाठ थे उनको कंसेप्ट मैपिंग से पढ़ाने की उन्होंने शुरुआत की। उन्होंने बच्चों की कंसेप्ट मैपिंग की कॉपी भी बनाई। आप किसी भी सब्जेक्ट को, ऐसा नहीं है कि विज्ञान की, आप किसी भी सब्जेक्ट को कंसेप्ट मैपिंग के आधार पे पढ़ा सकते हैं। मान लीजिए आपको इतिहास पढ़ाना है, मुगल काल बनाना है, तो सबसे पहले मुगल काल हो गया, उसके बाद मुगल काल में कौन कौन आए उसके बारे में आ जाएगा, किसने क्या कार्य किया उसके बारे में आ जाएगा। यानी कि आप कंसेप्ट मैपिंग से इतिहास को भी पढ़ा सकते हैं, संस्कृत को भी पढ़ा सकते हैं, सभी विषय को आप कंसेप्ट इससे पढ़ा सकते हैं। तो उन्होंने बच्चों की क्या किया, कंसेप्ट मैपिंग की कॉपी भी बनवाई, एक अलग कॉपी बनवा दी कंसेप्ट मैपिंग की। बच्चे भी विज्ञान के पाठों में निहित विषय वस्तु को समझने के लिए विषय वस्तु के मुख्य उपसंबंधों को फ्लो चार्ट यानी कंसेप्ट मैप बनाते हैं। यानी वे भी कंसेप्ट मैप बनाने लगे, बच्चे भी जितने भी उपसंबोध थे उनका फ्लो चार्ट बनाने लगे। इन्होंने कक्षा छः सात आठ के विज्ञान के पाठों की कंसेप्ट मैपिंग हैंडबुक का निर्माण भी किया है। ये जो शिक्षक हैं इन्होंने कंसेप्ट मैपिंग की हैंडबुक का निर्माण भी किया। इसकी विशेषता क्या खास बात है कि इसमें एक पन्ने पर ही, जो ए फोर साइज का एक पन्ना है, एक पार्ट के सभी लर्निंग आउटकम का प्रस्तुतिकरण किया जाता है। एक ही पार्ट के सभी लर्निंग आउटकम आपके एक ही पेज पे आ जाते हैं। कंसेप्ट मैपिंग पर आधारित शिक्षक प्रोजेक्ट प्रपोजल, अवधारणा मानचित्रण द्वारा सीखने के परिणामों की संप्राप्ति, ये प्रपोजल उन्होंने तैयार किया। Attaining learning outcomes through concept mapping का चयन राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद नई दिल्ली एनसीईआरटी द्वारा करते हुए इन्हें सम्मानित भी किया गया। यानी कि इनका चयन आपका एनसीईआरटी द्वारा हुआ, ये जो आपका इन्होंने बनाया अवधारणा मानचित्रण द्वारा सीखने के प्रमाणों की संप्राप्ति, और इनको सम्मानित भी किया गया। तो बहुत ही शानदार कंसेप्ट है और एक शैक्षिक नवाचार भी है। आप इसको अपने विद्यालय में कर सकते हैं। आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं उसके कंसेप्ट मैपिंग बनाइए ए फोर साइज से और बच्चों को उससे पढ़ाइए। इसके क्या क्या लाभ होते हैं, अब हम इसके लाभ देख लेते हैं। नंबर एक, बच्चों में विषयवार शिक्षण अधिगम परिणामों की सरल तरीके से प्राप्ति होती है, यानी जो आपके लर्निंग आउटकम है उनको बहुत आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। जब बच्चे चित्र, क्योंकि चित्र बनाना बच्चों को बहुत पसंद आता है, तो चित्र बनाना सीख जाएंगे तो उनकी समझ में आ जाएगा। उसके बाद नंबर दो, शिक्षक अपने शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए कांसेप्ट मैपिंग को एक शिक्षण अधिगम सामग्री यानी टीचिंग लर्निंग मटेरियल की तरह भी प्रयोग कर सकता है। आप सबसे बढ़िया बात यह है, आप एक चार्ट पेपर लीजिए, आप एक पार्ट लीजिए और उसका एक टीएलएम तैयार कर लीजिए कांसेप्ट मैपिंग का, तो उससे बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि किस तरह से आपको बनाना है। उसके बाद अगर मैं भी अपने विज्ञान के जो आपके कांसेप्ट मैपिंग बनाऊंगा उसका मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा किस तरह से आपको बनाना है। नंबर तीन, अभिभावक भी अच्छे अपने बच्चों की कांसेप्ट मैपिंग कॉपी द्वारा उनकी प्रगति का सतत आकलन और उनका अभ्यास कराने में सहयोगी होंगे। यानी कांसेप्ट मैपिंग की जब कॉपी देखेंगे उनके अभिभावक तो देखेंगे कि हाँ बच्चे को पढ़ाया जा रहा है। उसके बाद नंबर चार, किसी अवधारणा को एक दृष्टि में समझने के लिए कांसेप्ट मैपिंग सर्वोत्तम युक्ति है। एक दृष्टि से अगर समझना चाहते हैं आप तो कांसेप्ट मैपिंग सबसे शानदार युक्ति है। नंबर पांच, बच्चे अपना स्वयं मूल्यांकन करने में सक्षम होते हैं, यानी बच्चों ने अगर कांसेप्ट मैपिंग का वो अवधारणा मानचित्रण बना लिया तो उनका मूल्यांकन भी हो जाएगा। उसके बाद नंबर छह, बच्चों को विषय वस्तु की स्पष्टता सुगमता पूर्वकता होती है, यानी सु, सुगमता से विषय वस्तु की स्पष्टता उनमें आ जाती है। नंबर सात, शिक्षक कम समय एवं कम से कम संसाधन का निवेश करते हुए इस कांसेप्ट मैपिंग नवाचार के प्रयोग द्वारा अपने बच्चों के सीखने के स्तर में वृद्धि वृद्धि करने में सक्षम होते हैं। तो साथियों, बहुत ही शानदार एक कंसेप्ट है कांसेप्ट मैपिंग का, एक नवाचार है और इसका सफलतापूर्वक प्रयोग भी हमारे ही विद्यालयों में किया गया है। तो आप इसमें जरूर प्रयास कीजिए, मैं भी प्रयास करूंगा। और अगर मैं किस तरह का आपने कोई कंसेप्ट बनाते हैं तो उस कंसेप्ट को आप मुझके साथ, मेरे साथ शेयर कीजिए, मैं आपके कंसेप्ट को अपने चैनल पे अपलोड करूंगा, जिससे कि बहुत सारे हमारे ये हो सकते हैं एक जगह इकट्ठा। आप जिस भी सब्जेक्ट पार्ट का कांसेप्ट मैपिंग बनाए उसको मुझे भेजिए, मैं उसको अपने चैनल पे अपलोड करूंगा। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स तो जरूर कर दीजिए, क्योंकि जब आपके कमेंट्स आते हैं मुझे अच्छा लगता है। अगर कुछ कमी होती है वो कमेंट्स आता है तो मैं सुधारने की कोशिश करता हूं। तो साथियों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।